सुप्रभात बच्चों, वर्ग दसम के विद्यार्थीगण ध्यान देंगे। आज गद्य, kshitij के गद्य पाठ्य पुस्तक का तीसरा जो है, उसमें यशपाल द्वारा रचित लखनवी अंदाज व्यंग है, उसे ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले यशपाल का जन्म कब कहाँ हुआ ये खुद से पढ़ लेंगे। इनकी जीवनी, इनकी कृतियाँ, जन्म मृत्यु बार बार आपको कह दिया जा रहा है, बार बार बोला जा रहा है, इस पर ध्यान देंगे। उसके बाद देखिए सब क्या है, लखनवी अंदाज है जो व्यंग है। यूँ तो यशपाल ने लखनवी अंदाज व्यंग यह साबित करने के लिए लिखा है, लिखा था कि बिना तथ्य के कहानी नहीं लिखी जा सकती, बिना तथ्य बिना कारण के बिना वजह के कहानी नहीं लिखी जा सकती, परंतु एक स्वतंत्र रचना के रूप में इस रचना को पढ़ा जा सकता है। यशपाल उस पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष करते हैं जो वास्तविक से बेखबर एक बनावटी जीवन शैली की शैली का आदी है। कह रहे हैं कि पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष कर रहे हैं, ये उस पर व्यंग कर रहे हैं, उस पर ये जो है कटाक्ष कर रहे हैं कि पतनशील ये जो दिखा रहा है अपने नवाबशाही, वो पतनशील यानी विनाश का प्रतीक है। अपने सामंतवादी जो विनाश, जो साम्राज्य अपना चला रहा है, ये उसका प्रतीक है। कहना न होगा कि आज के समय में भी ऐसे परजीवी संस्कृति को देखा जा सकता है। सचमुच में आज देखिए, आज के लोग बनावटी जीवन ज़्यादा, जो ज़्यादा साफ सुथरा, जो एकदम जो है सफ़ेद पोश यानी भद्र लोग दिखने में लगेंगे, देखने में लगेंगे, ऊपर से बहुत अच्छे हैं और अंदर उनका मैल कि अंदर मन कितना मैला है कोई था नहीं लगा सकता। उसी तरह से यहाँ परजीवी संस्कृति, जो परजीवी जो दूसरे के दूसरे पर निर्भर रहे, दूसरे के वेशभूषा को, संस्कृति को अपनावे, उसे परजीवी कहा गया है। आज वैसे ही लोग हमारे समाज में व्याप्त हैं, सभी जगह व्याप्त हैं, उसी को आज देख रहे हैं अपनी संस्कृति सभ्यता को भूल कर। देखिए लखनवी अंदाज शीर्षक है, लखनवी अंदाज। मुफस्सिल की पैसेंजर ट्रेन चल पड़ने की उतावली में फुंकार रही थी, यानी मुफस्सिल की पैसेंजर हुआ कि कवि को कुछ ही दूर जाना था तो नगर के इर्द गिर्द के स्थान में जो रहता है उसे मुसाफिर पैसेंजर कहा जाता है। पैसेंजर गाड़ी लगी हुई थी, उसकी आवाज़।
आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए दाम अधिक लगते हैं, दूर तो जाना ही था। भीड़ से बचकर एकांत में नई कहानी के संबंध में सोच सकने और खिड़की से प्राकृतिक दृश्य देखने के लिए टिकट सेकंड क्लास का ही ले लिया। कह रहे हैं कि सेकंड क्लास के टिकट दाम अधिक लगते हैं, फिर भी आराम से जाने के लिए और प्राकृतिक दृश्य प्राकृतिक दृश्य का मतलब हुआ कि जो खिड़की के नज़दीक बैठे थे कि जो हरी हरियाली, जो खेतों की हरियाली है, प्राकृतिक दृश्य को देखते जाएँगे, इसके लिए लेखक जो है सेकेंड क्लास का टिकट ले लिया। अब देखिए, गाड़ी छूट रही थी। सेकेंड क्लास के एक छोटे डिब्बे को खाली समझकर जरा दौड़कर उसमें चढ़ गए। गाड़ी छूट रही थी यानी गाड़ी खुलने को थी तो लेखक दौड़कर उस पर एक डब्बे में, पूरे डब्बा खाली समझकर एक डब्बे में बैठ गए, क्योंकि वो लेखक थे, उन्हें कभी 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 कुछ लिखने की आदत है, उनकी जिज्ञासा कुछ लिखने की होती है, इसलिए वो एकांत जगह ढूंढ रहे थे। अनुमान के प्रतिकूल डिब्बा निर्जन नहीं था। अनुमान इनका जो है यहाँ प्रतिकूल यानी उल्टा हो गया। वो डिब्बा निर्जन यानी सुनसान नहीं था, वो डब्बा क्या था, वो डब्बा में कोई एक व्यक्ति बैठे हुए थे। एक बर्थ पर लखनऊ की नवाबी नस्ल के एक सफ़ेद पोश सज्जन बहुत सुविधा से पालथी मारे बैठे थे। सफ़ेद पोश यानी बहुत साफ सुथरे कपड़े लग रहे हैं कि भद्र पुरुष हैं, इस तरह के लोग दिखने में, इस तरह के लोग भद्र पुरुष जैसे दिखाई देने वाले लोग पालथी मार के बैठे, आसनी मार के बैठे हुए थे। सामने दो ताजे चिकने खीरे तौलिए पर रखे थे। उनके सामने तौलिए पर खीरे रखे हुए थे दो डिब्बे में। हमारे सहसा कूद जाने से सज्जन की आँखों में एकांत चिंतन में विघ्न का असंतोष दिखाई दिया। कहने का तात्पर्य हुआ कि एकांत सज्जन इनसे पहले, लेखक से पहले सज्जन उस डब्बे में बैठे हुए थे और एकाएक जो ये उछल कर उस डिब्बे में बैठे तो लेखक उन्हें देखकर ये अनुमान लगा लिए कि लगता है कि इनके चिंतन, लगता है कोई चिंतन कर रहे होंगे किसी विषय पर, तो इसमें विघ्न यानी बाधा बाधा पहुँच गई हमारे तब। सोचा हो आ, सोचा हो सकता है यह भी कहानी के लिए सूझ कि चिंता में हो या खीरे जैसी अपदार्थ वस्तु का शौक करते देखे जाने के संकोच में हो। इनको लेखक ने सोचा कि हो सकता है कि वे भी किसी कहानी के बारे में सोचने की चिंता में हो या उन्हें खीरे जैसे साधारण चीज़ का शौक देखे जाने के कारण संकोच हो। ये लेखक जो है उस व्यक्ति को देखकर अपने मन में ही विचार कर रहे हैं। अब देखिए, नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया। यहाँ लेखक कह रहे हैं कि हम लोग जब किसी अनजान व्यक्ति को अगर एकांत में देखते हैं तो उनसे बोलने की उत्सुकता व्यक्त करते हैं कि थोड़ा इनसे बातचीत कर लें, लेकिन ऐसा उत्साह उनके मन में नहीं जगा। हमने भी उनके सामने की बर्थ पर बैठकर आत्मसम्मान में आँखें चुरा ली। इन्हें भी लग रहा है कि अगर वो व्यक्ति जो साहब हैं वो हमसे बोलने के इच्छुक नहीं हैं तो हम क्यों? ये भी आत्मसम्मान अपने मर्यादा में ये भी आँखें चुरा ली, आँख आँखें नीचे करके और ये भी अपने बर्थ पर अपने सीट पे बैठे हुए हैं। खाली बैठे कल्पना करते रहने की पुरानी आदत है, यानी खाली बैठे कल्पना करने की पुरानी आदत है। कोई व्यक्ति अगर खाली बैठता है तो उसमें कल्पना यानी तरह तरह की बातें इधर उधर की कल्पना दिमाग में आते रहती है। नवाब साहब की असुविधा और संकोच के कारण का अनुमान करने लगे। संभव है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफ़ायत के विचार से सेकेंड क्लास का टिकट लिया हो। कवि कह रहे हैं अपने मन में कि लेखक को ये जो नवाब साहब हैं उन्हें उन्हें सचमुच में ये जो हैं, जो नवाब साहब थे वो अकेले पूरे सफ़र अकेले रहना चाहते थे। सेकेंड क्लास का टिकट लिया हो और अब गवारा न हो कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मंझले दर्जे में सफ़र करता देखे। अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही खीरे खरीद खरीदे होंगे और अब किसी सफ़ेद पोश के सामने खीरा कैसे खाएँ। लेखक अपने मन में ये जो नवाबी, जो लखनवी नवाब जो यहाँ बैठे हुए हैं सफ़ेद पोश पहने, तो वो लेखक जो है अपने मन में ये कल्पना कर रहे हैं वो महाशय के बारे में। हम कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। लेखक यहाँ अपनी बात यहाँ व्यक्त कर रहे हैं कि हम कनखियों से यानी इशारे से वो नवाब साहब की ओर देख रहे थे। नवाब साहब कुछ देर गाड़ी की खिड़की से बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे। गाड़ी की खिड़की से बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे। आज तक इतना ही, फिर आगे पढ़ाया जाएगा, फिर उसके बाद प्रश्नोत्तर होगा, क्योंकि आप इतना से आज, आज इतने कम पढ़ाई से प्रश्नोत्तर हल नहीं हो पाएँगे। एकांत में हो सके तो ये लेखक परिचय और।